पिछले साल भारत से कनाडा जाने वाले छात्रों में 60 फीसदी यानी 1.36 लाख पंजाबी छात्र थे। इनमें हर छात्र सालाना फीस के तौर में औसतन 10.47 लाख और गारंटी इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट यानी जीआईसी के लिए करीब 6.28 लाख का फंड इन्वेस्ट करता है। भारत और कनाडा के बीच गहराते तनाव के बीच एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारतीय छात्रों और देसी मूल के लोगों का कनाडा की अर्थव्यवस्था में भारी योगदान है। खालसा वॉक्स नाम की संस्था की इस चौंकाने वाली रिपोर्ट में दावा किया गया है कि कनाडा में पढ़ने के लिए पंजाब के स्टूडेंट हर साल अड़सठ हजार करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। इन आंकड़ों को इस आधार पर निकाला गया है कि पंजाबी पेरेंट हर साल औसतन 20 लाख रुपए खर्च करते हैं। स्टूडेंट वीजा प्रोसेसिंग एजेंसियों के मुताबिक करीब तीन लाख चालीस हजार पंजाबी छात्र कनाडा में पढ़ाई कर रहे हैं। इसके अलावा भी वहां रहने वाले भारतीयों का भी कनाडा की इकोनॉमी में अच्छी खासी हिस्सेदारी है। एक अनुमान के मुताबिक कनाडा में करीब 20 लाख भारतीय रहते हैं। इनका वहां की इकोनॉमी में सालाना तीन लाख करोड़ का योगदान है। रिफ्यूजी एंड सिटीजनशिप कनाडा यानी आईआरसीसी ने 2022 में दो लाख छब्बीस हजार चार सौ पचास वीजा मंजूर किए थे। इनमें से करीब 1.36 लाख वीजा पंजाबी छात्रों के मंजूर हुए थे। ये स्टूडेंट वहां अलग अलग कोर्सेस में दो से तीन साल के लिए दाखिला लेते हैं। अब कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो के बयान के बाद इन छात्रों के माता पिता सबसे ज़्यादा चिंतित हैं। पंजाबी छात्रों के पेरेंट्स के चिंतित होने की वजह भी वाजिब है, क्योंकि Association of Consultants for Overseas Studies के मुताबिक 2008 तक केवल अड़तीस हजार पंजाबी छात्र ही वीजा के लिए आवेदन करते थे, जिनमें हाल के बरसों में काफ़ी इजाफा हुआ है। पिछले साल भारत से कनाडा जाने वाले छात्रों में 60 फीसदी यानी 1.36 लाख पंजाबी छात्र थे। इनमें हर छात्र सालाना फीस के तौर में औसतन 10.47 लाख और गारंटी इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट यानी जीआईसी के लिए करीब 6.28 लाख का फंड इन्वेस्ट करता है। भारत का रिएक्शन स्वाभाविक है, क्योंकि पहली बार किसी पश्चिमी देश ने भारत पर इस तरह का आरोप लगाया है। कनाडा के 2022 के जनसंख्या के आंकड़ों के मुताबिक दूसरे देशों से कनाडा जाकर बसने वालों की कुल संख्या में से 19 फीसदी भारतीय होते हैं। इसके अलावा कनाडा में पढ़ रहे विदेशी छात्रों में 40 परसेंट भारतीय हैं। कनाडा में सिखों की बड़ी आबादी है, जो कुल आबादी का दो दशमलव एक फीसदी है। वहीं कुल आबादी में दो दशमलव तीन हिस्सेदारी हिंदुओं की है, जो सिखों से ज़्यादा हैं। ऐसे में कनाडा के लिए भारत से लिया गया ये विवाद काफ़ी महंगा पड़ सकता है।
क्योंकि अगर तनाव और बढ़ता है तो भारत अपने लोगों को वापस बुला सकता है। साथ ही छात्रों के लिए कनाडा के दरवाजे बंद हो जाएंगे, जिसके बाद वो दूसरे देश की तरफ रुख करेंगे। ऐसे में आर्थिक तौर पर कनाडा को तगड़ा नुकसान हो सकता है और इसके लिए केवल कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो जिम्मेदार होंगे।